हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं Ajay Gupta और आप देख रहे हैं मेरा channel Ajay Gupta Edupoint. Student, हम Physics का तीसरा चैप्टर पढ़ रहे हैं जिसका नाम है Electricity for class 10th। उससे पहले स्टूडेंट मैंने लाइट चैप्टर पे और ह्यूमन आई चैप्टर पे वीडियो बनाए हुए हैं। उसके साथ साथ मैंने केमिस्ट्री के भी दो चैप्टर पे वीडियो बनाए हुए हैं जिनके नाम है केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन और कार्बन एंड इट्स कंपाउंड। तो जो भी स्टूडेंट उन सब चैप्टर पे मेरे वीडियोस देखना चाहते हैं तो उनके लिए मैं क्या करूंगा कि इस वीडियो के आई बटन में मैं उन सब चैप्टर की प्लेलिस्ट लगा दूंगा, तो आप उस प्लेलिस्ट को प्ले करके मेरे सारे प्रीवियस जो वीडियोज़ हैं वो देख सकते हो। और जो भी स्टूडेंट मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। तो स्टूडेंट, आज का जो वीडियो वो वीडियो नंबर 14 है। उससे पहले स्टूडेंट मैंने Electricity चैप्टर पे 13 वीडियोज़ बना दिए हुए हैं, तो प्रीवियस दो वीडियो का जो लिंक है वो मैं एंड स्क्रीन पे लगा दूंगा। और स्टूडेंट जो Electricity चैप्टर पे आज जो हम, अ, वीडियो नंबर 14 है उसमें हम टेक्सचुअल न्यूमेरिकल डिस्कस करेंगे। दो टेक्सचुअल न्यूमेरिकल स्टूडेंट मैंने प्रीवियस वीडियो में डाले हुए हैं। तो पहला जो टेक्सचुअल न्यूमेरिकल था वो, अ, इलेक्ट्रिक करंट टॉपिक पे था, दूसरा जो था वो पोटेंशियल डिफरेंस टॉपिक पे था। तो आज का स्टूडेंट जो वीडियो नंबर 14 में मैं न्यूमेरिकल डिस्कस करने जा रहा हूँ वो Ohm's लॉ पे बेस्ड है। तो इसमें हम दो न्यूमेरिकल ले लेंगे जो कि दोनों के दोनों टेक्सचुअल न्यूमेरिकल्स हैं। तो हमारा जो न्यूमेरिकल नंबर 3 है उसका में दो पार्ट हैं, ए और B. How much current will an electric bulb draw from a 220 volt source if the resistance of the bulb filament is 1200 ohm? और दूसरा पार्ट है how much current will an electric heater coil draw from a 220 volt source if the resistance of the heater coil is 100 ohms. तो स्टूडेंट ये वाला क्वेश्चन CBSE 2015 में भी आया और 2012 में भी आया हुआ है। जिन स्टूडेंट को Ohm's लॉ का रिलेशन नहीं पता है उनके लिए मैं बता दूं, Ohm's लॉ जो होता है वो स्टूडेंट उसका जो रिलेशन है वो होता है V is equal to I R, where V is the potential difference, I is the current and R is the resistance of the conductor. तो स्टूडेंट जो पहला पार्ट है उसमें हमें वोल्टेज दी हुई है 220 वोल्ट और रेजिस्टेंस जो है इलेक्ट्रिक बल्ब फिलामेंट की दी है 1200 ओम्स और हमें क्या करना है, करंट फाइंड करनी है। तो हमें V की वैल्यू दी है 220 वोल्ट, कैपिटल R की वैल्यू दी है 1200 ओम्स और I हमने फाइंड आउट करना है। Ohm's लॉ का जो रिलेशन है स्टूडेंट वो होता है V is equal to I R. उस रिलेशन से हमने I का फॉर्मूला ड्राइव करना है जो कि हो जाएगा V upon R. V की वैल्यू हमें दी हुई है 220 वोल्ट, वो पुट कर देंगे, और आर की वैल्यू दी है हमें 1200 Ohm, वो भी हम पुट करेंगे आर की जगह पे। तो 220 को जब हम 1200 से डिवाइड करेंगे तो हमें आंसर मिलेगा 0.18, और करंट के यूनिट होते हैं एम्पियर, इसलिए हम कैपिटल ए उसके साथ एम्पियर का ये, एम्पियर को हम ए से डिनोट करते हैं, वो हम साथ में लिख देंगे। तो सेकंड पार्ट में भी हमारे पास स्टूडेंट V की वैल्यू दी हुई है 220 वोल्ट और रेजिस्टेंस की वैल्यू दी हुई है 100 Ohm, और I हमने फाइंड करना है। तो करंट I का फॉर्मूला बनेगा V by R from Ohm's law. V की वैल्यू 220 आ जाएगी और R की वैल्यू 100 आ जाएगी। तो 220 को जब 100 से हम डिवाइड करेंगे वो आएगा 2.2 एम्पियर। अब बात करते हैं स्टूडेंट न्यूमेरिकल नंबर 4 की। The potential difference between the terminal of an electric heater is 60 volt when it draws a current of 4 ampere from the source. What current will the heater draw if the potential difference is increased to 120 volt? तो स्टूडेंट इस क्वेश्चन के हमारे पास दो पार्ट्स हैं। पहले पार्ट में स्टूडेंट हमें पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू दी हुई है 60 वोल्ट की और करंट की वैल्यू दी है 4 एम्पियर, और सेकंड पार्ट में हमने करंट की वैल्यू फाइंड करनी है और जबकि पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू जो है वो पहले केस में 60 थी, दूसरे केस में वो बढ़कर 120 वोल्ट हो गई है। तो स्टूडेंट पहले केस में हमें V की वैल्यू दी है 60 वोल्ट, करंट I की वैल्यू दी है 4 एम्पियर और R हमने फाइंड आउट करना है। तो इसमें भी स्टूडेंट हमने जो रिलेशन यूज़ करना है वो Ohm's law ही करना है। Ohm's law का फॉर्मूला होता है V is equal to I R. तो इस बार हमें V और I की वैल्यू दी हुई है और हमने R की वैल्यू फाइंड करनी है। तो हमारा जो रेजिस्टेंस R की जब वो जो फॉर्मूला है वो बनेगा V अपॉन I. तो V की वैल्यू दी है 60 वोल्ट और I की वैल्यू दी है 4, तो यानी 60 डिवाइडेड बाय 4 हमारा R का जो आंसर है वो आ जाएगा 15 ओम्स। तो स्टूडेंट किसी भी कंडक्टर की या रेजिस्टर की जो रेजिस्टेंस होती है वो फिक्स होती है। तो सेकंड केस में वोल्टेज जो है हमारी वो बढ़कर हो गई है 120 वोल्ट और R की जो वैल्यू है वो होगी हमारी 15 Ohm. वो दोनों केस में R जो होता है वो कांस्टेंट होता है और I हमने फाइंड आउट करना है। उसको फाइंड आउट करने के लिए फिर से हम क्या करेंगे, Ohm's law का ही यूज़ करेंगे। Ohm's law कहता है V is equal to I R और वहाँ से हम कैपिटल I की वैल्यू, करंट की वैल्यू का रिलेशन ड्राइव करेंगे, वो बनेगा V by R. तो करंट I का फॉर्मूला बन जाएगा V by R. तो V की वैल्यू और हम R की वैल्यू हम पुट कर देंगे। तो V की वैल्यू आ जाएगी 120 और R की वैल्यू हमने फर्स्ट केस से फाइंड आउट की है वो है 15 Ohm. तो 120 को अगर हम 15 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 8 एम्पियर, यानी कि सेकंड केस में जो करंट की वैल्यू है वो आ जाएगी हमारे पास 8 एम्पियर। तो thank you student for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।